नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में और आज हम बात करने वाले हैं नोटा के बारे में आपने चुनाप जब भी दिया होगा आपने देखा होगा लाश्ट में एक नोटा का बटन जरूर रहता है तो यह नोटा का बटन आया कहां से आज किस वीडियो म में ही नोटा का परियोग होता है या कोई अन्य कंट्री भी है जिसमें कि नोटा का परियोग होता है तीसरी बात हम जानेंगे कि नोटा आने से पहले भारत में क्या कोई ऐसी विवस्ता थी जो की नोटा जैसी हो और दूसरी बात अगर थी तो इसको रिप्लेस क्यों किया गया आखिर फिर नोटा क्यों लेके आया गया दूसरी बात जानेंगे कि नोटा का नियाले में कौन से विवाद से फैसला सुनाया था इन सार चीजों की चर्चा हम आज की इस वीडियो में करने आपने के चुनाब दिया होगा और उसमें एक आन्तिमम में आपने इक नोटा का कहाnda यह मत देने का उसी परकारवास सभी किसी भी उम्मिदवारों को अस्विकार करने का भी अधिकार यानि वो सभी उम्मिदवारों को अस्विकार कर सकते हैं और ऐसी व्यवस्ता को हम नोटा कहते हैं यानि नोटा का सीधा सीधा अर्थ है कि हमें जितने भी पंक्ती में मद आता हैं उनमें से कोई भी पसंद नहीं है और कोई भी पसंद ना होने के कारण हम non of the above को चुनते हैं सवाल यही खड़ा होता है कि नोटा का परियोग क्या ये पहला देश भारत में हुआ 2013 में मैंने बताया कि आपको सुप्रीम कोट के निड़ने के बाद नोटा का परियोग होना प्रारंब हुआ तो क्या ये भारत में हुआ तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं सबसे पहले जो इसका इस्तिमाल है वो हुआ अमेरिका में साल 1976 में वहाँ पर अमेरिका के कैलीफोनिया में एक चुनाब होने थे इस से जो है एक अलग धारना बनी ये कि अगर आप किसी को नहीं चाते हैं यानि पूरे लिष्ट में अगर कोई भी उम्मीदवार आपको पसंद नहीं है तो आप नोटा का बिटन दवा सकते हैं अगली बात यह कि नोटा का परियोग जब जिसे अमेरिका में हुआ तो धीरे-धीरे अन्ने देशों में भी बड़ा और भारत जो है ना नोटा का परियोग करने वाला सोलवा देश बना सोलवा देश जो है वह भारत बना इसके बाद जो है अमेरिका के बाद कोलंबिया युक्रेन ब्राजील बांगला देश फिनालेंड इस्पेन स्वेडन चीली फ्रांस बेल्जिम और युनान जैसे समेट कई देशों नोटा को अपने देश में लागो किया इससे एक व्यवस्ता यह थी कि हम जो है मद्दाताओं को यह अधिकार देते हैं कि आप चाहें तो किसी भी उमिदवारों को नहीं चुन सकते साथ में नोटा महत्पुन इसलिए भी है कि अगर नोटा जो है 50% मत पा जाता है यानि नोटा पे अगर 50% जनसंख्या जो है अपना मत देती है तो इसका मतलब यह है कि उमिदवारों की पूरी स्रंकला में से कोई भी उमिदवार पसंद नहीं और चुनाव रद भी हो जात तो अन्यदेशन नहीं दीरे दीरे इसको लागु किया अब सवाल यह आता है कि भारत में ही है नोटा कि भारत ने बड़े लोक तंत्र में सोलवा मैं आपको जैसे बता रहा हूं कि यह जो भारत जो है वो सोलवा जो है वो देश बना था नोटा गा तो इससे पहले कौन सी व्यवस्ता थी क्योंकि हमारे यहां चुनाब जो है वो 1951 से continue हुए जा रहे हैं तो उससे पहले कौन सी व्यवस्ता थी क्या कोई ऐसी व्यव उनचास O के तहत यह अधिकार मिला हुआ था कि अगर मत आता चाहे तो किसी भी उम्मीदिवार को नहीं चुन सकता इसमें होता गया था कि नागरात्मक वोट डालने वाले लोगों को एक रजिस्टर में अपने नाम दर्ज करना होता था और एक अलग मतपत पर अपना वोट दालना होता था उनको तो सवाल यह आता है फिर अलग क्यों लाया गया फिर नोटा लाया क्यों गया तो मैं आपको बता दूँ जो भारतिय चुनाव अचार सहीता 1961 का नियम जो उनचास O है उसके अंतरगत क्या था उसके अंतरगत था कि जो एक अलग रजिश्टर जो बने थी इसमें साफ साफ एक अलग रजिश्टर में उस मद्दात्ता करम की संख्या डली होती थी जिसपे वह अपना वोट डालता था और इसी को जो ना सुप्रीम गोट ने अपने निर्णे में जो है इसको आज सवेधानिक गोशित किया भारतिय चुनाव अचार सहीता 1961 के न ना वो आया अब सवाल ही आता है कि आखिर वो कौन सा बिवाद था जिसके बाद जो है भारतिय चुनाव अचार सहीता 1961 के नियम उननचास ओक को जो है वो निरस्त किया गया तो मैं आपको बता दू पीपल्स यूनियन फोर सिविल लिवर्टीज बना भारत संग ये मामला ये मामले के द्वारा ही एक जनित याचिका थी जिसके द्वारा जो है नोटा का नियम लागू हुआ नोटा आया जिसके द्वारा नोटा आया और 2013 में जो है इसके उपर फैसला सुनाया गया सुपरिम कोर्ट के द्वारा कि चुनाब में जो है न वो नोटा का परियोग हो राज्यों के विधान सवा चुनाबों में किया गया और राज्यों के चुनाबों में 15 लाग से अधिक लोगों ने विकल्प इस विकल्प को चुना परियोग किया हाला कि यह आकड़ा जो मध्धाताओं के 1.5 परतिसत से भी कम था तो यानि आप देख सकते हैं कि नोटा का परियोग कितना अधिक हुआ आकड़ा कम था लेकिन परियोग जो है कही ना कहीं उम्मिदवारों की नापपसंद जो है वो जनता के बीच बहुत जादा थी 15 लाग से अधिक लोगों ने इसके विकल्प का परियोग किया और एक बात 13 में People's Union for Civil Liberties बना भारत संग मामले में फैसला सुनाया तो चुनाव आयोग ने दोनों पर्त्यक्ष और आपर्त्यक्ष दोनों में नोटा का परियोग करना प्रारंब किया लेकिन 21 अगस 2018 को फिर दुवारे फैसला आया जिसके अंतरकत कहा गया कि राज्य सभा और विधा परिशत के चुनाब में नोटा का परियोग नहीं किया जाएगा नोटा का परियोग बिलकुल नहीं किया जाएगा सिर्फ पर्त्यक्ष चुनाब में नोटा का परियोग किया जाएगा तो उसके बाद जो है वो नोटा कंटिन्यू जो है हमारे चुनाब इलेक्ट्रोनिक व मिधवार पसंद नहीं है और यह जो आया यह दोजा 13 के सरवोच्चे न्याले के फैसले से आया था अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाए धन्यवाद